हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर ऐसे शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं जो कि यहाँ पर अभी जब एक तारीख को जब रुझान आ जाएंगे और तीन तारीख को जब मार्केट में रिएक्शन होगा और चार तारीख को जब गवर्नमेंट बनने को तैयार हो जाएगी तो उस टाइम ये शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आ सकता है जो कि आपके सामने है। तो Adani Energy Solutions Ltd से रिलेटेड बातें करेंगे। क्यों ये शेयर से रिलेटेड बातें कर रहा हूँ वो आपको धीरे धीरे आगे जैसे जैसे वीडियो में बढ़ेंगे वो आपको समझ में आ जाएगा, सब कुछ आपको एक पूरा आइडिया लगता हुआ नजर आ जाएगा। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, मैं हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारा channel I am Smallcap Investor को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना और सीखने के लिए क्या है वीडियोस, जाके वीडियोस को देखिए, एक एक करके वीडियोस को देखेंगे तो काफ़ी कुछ आपकी हेल्प होती हुई नजर आएगी। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, आप हमारे यहाँ पर कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो जहाँ पर हम basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है कब बेचना है, क्यों शेयर भागते हैं क्यों गिरते हैं, ये क्यों के जवाब आपको मिलते हुए नजर आएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि आपको ये पता चले कि शेयर क्यों भागते हैं क्यों गिरते हैं। जब आपको ये पता चल जाएगा फिर ऑब्वियस सी बात है आपके दिमाग में जितने भी क्वेश्चन है वो अपने आप ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाता है। एक बार कोर्स कंप्लीट हुआ तो पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है, सिंपली छह महीने से एक साल की बस प्रैक्टिस लगेगी जो आपको करनी पड़ेगी। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस हमारा ये कोर्स कर सकते हो। साथ में अगर आपको काम भी करना है तो भी आप हमारे साथ इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके हमसे इंक्वायरी कर सकते हो। साथ में काम करके देखिए, आपको काफी कुछ हेल्प मिलती हुई नजर आएगी। तो आगे बढ़ते हैं और हम जानते हैं Adani Energy Solutions से रिलेटेड। तो देखिए, सबसे पहली बात, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। सिंपली क्या लगता हुआ नजर आ रहा है, क्यों लगता हुआ नजर आ रहा है, वो हम यहाँ पर इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करेंगे। तो अडानी एनर्जी की अगर हम बात करें तो AESL part of the Adani port, portfolio है ना, अडानी के ग्रुप है ये, is a multi uh, multi-dimensional organization with a presence in various uh, facets of the energy domain, namely power transmission, distribution, smart metering and cooling solution, है ना, और and it is uh, it is the largest private transmission company. तो largest यहाँ पर ट्रांसमिशन कंपनी भी है प्राइवेट सेक्टर में। एज वेल एज अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए कंपनी यहाँ पर एनर्जी डोमेन है ना, पावर ट्रांसमिशन और स्मार्ट मीटरिंग जो यहाँ पर पूरे इंडिया में होनी है, कूलिंग सॉल्यूशन, वो सब चीज़ों से रिलेटेड यहाँ पर काम करता हुआ नजर आता है। एक बार इनकी वेबसाइट पर जाओगे तो आपको एक एक करके सब पता चलता हुआ नजर आएगा कि इनके पावर ट्रांसमिशन का किस तरीके का बिजनेस है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन ये करते हुए नजर आते हैं, स्मार्ट मीटरिंग, कूलिंग सिस्टम, वो सब कुछ एक आइडिया आपको यहाँ पर लगता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर देख लीजिए, ये है अडानी, है ना। सो ये हर चीज़ से रिलेटेड काम करता हुआ नजर आ रहा है, काफ़ी बेहतरीन कंपनी है, ठीक है ना। और अभी की तो बात, अभी जो गिरावट हुई है उसका एक अपॉर्चुनिटी का फायदा भी आप यहाँ पर ले सकते हैं, जो कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं।
ठीक है। तो लॉन्ग टर्म का व्यू भी रहेगा तो भी परेशानी नहीं है, as well as short term के व्यू से भी यहाँ पर पैसा बनाया जा सकता है, बट स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। बात करें मार्केट कैप की तो लार्ज कैप कंपनी है, एक लाख इक्कीस हजार सैंतीस करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। पी रेशो की बात करें 106 का पी रेशो, इंडस्ट्री का पी 30 का है। शेयर देखिए चार हजार रुपए के आसपास था, ठीक है। यहाँ देखिए तैंतालीस सौ रुपए से यहाँ पर टूट टूट के यहाँ लगभग एक छह सौ रुपये तक आया, अभी हजार रुपये पे चल रहा है, बट स्टिल इसका पी यहाँ पर देखें तो 106 का है और मुझे नहीं लगता कि इसके पी यहाँ से और ज़्यादा गिरता हुआ नजर आ सकता है, ठीक है ना। फ्यूचर में थोड़ा बहुत नीचे एडजस्टमेंट होंगे, धीरे धीरे करके होगा, बट स्टिल अभी यहाँ पर जिस तरीके का माहौल है, जिस तरीके की कंपनी यहाँ पर काम कर रही है, ये इसने बता दिया है कि मुझे लीड करना था, वो लीड यहाँ पर दे चुकी है, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें कंपनी के बारे में तो कंपनी के ऊपर डेट है दो सौ तिरानवे परसेंट के आसपास का, 10 की फेस वैल्यू है, ठीक है। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है। और यहाँ पर बात करें 1250 का फिलहाल में ही इसने यहाँ पर हाई भी बनाया था। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पर देखिए जैसे ही अडानी 2015 में आया था ये शेयर और चाल चालीस रुपए से चार हजार रुपए तक ये जाता हुआ नजर आया, तो अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न मिलते हुए नजर आए लोगों को। इसके अलावा बात करें कंपनी के यहाँ पर नंबर से रिलेटेड तो आपको समझ में आ रहा होगा, यहाँ पर देखिए हर क्वार्टर में इनकी सेल्स में केवल ग्रोथ नजर आती है और ये ग्रोथ क्या बता रही है, ये ग्रोथ बता रही है कि कंपनी क्या है, एकदम बेहतरीन है। सैंतालीस सौ करोड़ रुपए के आसपास की सेल्स है जो कि क्वार्टरली और ईयरली दोनों बेस पे अच्छा खासा है। एज वेल एज अगर हम बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट की तो वो भी यहाँ पर देखेंगे लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और हाईएस्ट एवर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है yearly, quarterly as well as पिछले बारह क्वार्टर का। और यहाँ पर बात करें मार्जिन पे थोड़ा बहुत इफेक्ट जरूर आया है, बट मार्जिन भी धीरे धीरे सुधरते हुए नजर आ सकते हैं। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर देखिए कंपनी का नेट प्रॉफिट यहाँ पर लगभग लगभग तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए का है, जो कि यहाँ पर देखिए one eighty two, two eighty four, three forty eight और थ्री एटी वन तो लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आप कहो, कहोगे कि मार्च क्वार्टर में तो ज़्यादा था, तो उसके पीछे का रीज़न ये है कि इसकी जो अदर इनकम थी वो 500 करोड़ थी, अभी 200 करोड़ रुपए के आसपास 300 करोड़ का यहाँ पर जंप मिला। अगर यही 300 यहाँ बढ़ जाते तो हाईएस्ट एवर इनका भी नेट प्रॉफिट होता। तो अदर इनकम को यहाँ पर ज़्यादा कैलकुलेट नहीं किया जाता, इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा। तो हम बात करें क्वार्टरली रिजल्ट्स की तो कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा प्रेजेंट कर रही है अपने आप को। ईयरली परफॉर्मेंस की बात करें तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ईयरली परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन है। कहाँ पर दो दो हज़ार पंद्रह में एक सौ इकतीस करोड़ रुपए की सेल्स थी, आज सोलह हजार करोड़ रुपए की सेल्स है, है ना। और नेट प्रॉफिट भी देखें जहाँ पर सात करोड़ का घाटा था वहां पर ग्यारह सौ छियानवे करोड़ रुपए का प्रॉफिट करके दिखा रही है कंपनी। तो कंपनी में तो बात होगी ही होगी। बात करें रिजर्व्स की, कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं, ग्यारह हजार करोड़ के आसपास, साढ़े ग्यारह हजार करोड़ के रिजर्व्स है। साथ में बोरोइंग की बात करें, बोरोइंग भी साथ में कंपनी की बढ़ रही है, सैंतीस हजार करोड़ की बोरोइंग भी है कंपनी के ऊपर। वर्किंग प्रोग्रेस में लगभग लगभग यहाँ पर देखिए तीन हजार करोड़ रुपए लगा रखे हैं, है ना, जिसका फायदा आगे चल के मिलेगा। इन्वेस्टमेंट सात सौ छियासठ करोड़ का है। कैश की बात करें तो बाईस सौ करोड़ के आसपास का कैश भी पड़ा हुआ है। सबसे अच्छी खासी नजर आ रही है, ठीक है। और बीच बीच में यहाँ पर इस शेयर को तोड़ने की, पूरे अडानी ग्रुप को तोड़ने की साजिश भी रची गई थी, आपको ही पता है। बट कंपनी अच्छी थी, है ना, मैनेजमेंट बेकार होता अगर कुछ फ्रॉड किया होता तो आपको पता है वो कहाँ मिलते, वो या तो लंदन या फिर दुबई मिलते। बट ना तो कंपनी बेकार है और ना ही मैनेजमेंट बेकार है, कंपनी को काम करना है। और जब छोटे से बड़ा इंसान बनता है ना तो उसके पीछे काफ़ी लोग होते हैं जो यहाँ पर परेशान करने आते हैं। उस चीज़ को आपको और मुझे दोनों को ही समझना पड़ेगा। और कंपनी के पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं। और यहाँ पर आप देखोगे प्रमोटर्स की तो 73% के आसपास के यहाँ पर प्रमोटर्स की यहाँ पर आ, यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न है। यहाँ पर देखिए जहाँ पर लोगों ने बेच के निकले थे, धीरे धीरे ग्रुप आया और यहाँ पर बाई करते हुए नजर आए। यहाँ पर प्रमोटर्स में यहाँ पर आप देख सकते हैं सब कुछ नाम यहाँ पर मेंशन है। एफ आई की बात करें, एफ आई जो लग रहा था कि लगातार सब कुछ बेच के निकल जाएंगे, उन्होंने थोड़ा बहुत जरूर बेचा, ठीक है ना, बट यहाँ पर आप देखोगे तो सस्टेन कर दिया 17.49 पे। डी I की बात करें 3.8% है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास लगभग 5.49% के यहाँ पर शेयर नजर आते हैं। तो ओवरऑल हम यहाँ पर बात करें पब्लिक के पास थोड़ा बहुत ही हिस्सा है, ठीक है। और अभी क्या नजर आता है यहाँ पर देखिए सितंबर में यहाँ पर गैल्ट bell Berry trade and investment limited and PAX ने जब गिरावट हो रही थी ना, इन्होंने यहाँ पर अच्छे खासे बाइंग करी है। यहाँ पर G Q G partner L L C ने यहाँ पर बल्क डील में 3-3% की यहाँ पर हिस्सेदारी खरीदी है, जो कि इंडियन बेस यहाँ पर हम बात करें यहाँ पर एक अमेरिकन कंपनी है, American company in the sense जिनमें जो मेन है वो यहाँ पर इंडिया इंडिया की है। उन्होंने इस पर्टिकुलर ग्रुप पे यहाँ पर भरोसा दिखाया और इस गिरावट का फायदा उठाया। और वहां से बात करें तो शेयर अच्छे खासे भाग भी चुके हैं, अच्छे खासे रिटर्न मिल भी चुके हैं। अब बात करते हैं कंपनी की, तो देखिए महंगी जरूर है, ठीक है ना, बट इसका मतलब ये नहीं है कि शेयर भाग नहीं सकता। ओवरऑल फाइनेंशियल्स की बात करें, फाइनेंशियल अच्छे नजर आते हैं। और भी अडानी के 2-3 शेयर है जो कि और ज़्यादा कूल नजर आ रहे हैं, जो इसकी बात हम कल भी करेंगे, अभी चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, है ना। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन की वो ऑन कर लीजिए। वीडियोस को जाके देखिए, सीखने का आपको काफ़ी मौका मिलेगा। साथ में अगर साथ में काम भी करना चाहते हैं और साथ में कोर्स करना चाहते हैं तो इन्हीं नंबरों को नोट करके कोर्स साथ में काम आप कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बात करते हैं, देखिए अच्छी खासी अभी भी गिरावट है। अभी भी आप देखोगे तो लगभग लगभग शेयर 73% क्रैश हो चुका है। बट मुझे क्या नजर आता है कि कंपनी अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही है, है ना। क्यू फोर के नंबर काफ़ी अच्छे खासे आए हैं और एक कंसोलिडेशन गिरावट के बाद जो हो रहा है ना वो एक अच्छी बात है, कंसोलिडेशन हो रहा है। बट ये शेयर यहाँ पर मुझे बता रहा है कि अगर रिजल्ट अच्छा आता है तो ऑब्वियस सी बात है, है ना, बीजेपी गवर्नमेंट आती है तो यहाँ पर इस शेयर में एक पंप अप दिखाई दे सकता है और जो इस शेयर को अच्छे खासे तरीके से भगा के ले जा सकता है। तो यहाँ पर ग्यारह सौ दस रुपये के आसपास जब शेयर आए तो एक छोटा सा ग्यारह एक हज़ार अस्सी के आसपास का बीस तीस रुपए की तो रिस्क लेनी पड़ेगी, ऑब्वियस सी बात है, है ना। तो रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करते एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के उस टाइम अगर आप कैरी करने के बारे में सोचेंगे और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करेंगे तो आपको समझ में आएगा शेयर धीरे धीरे करके यहाँ पर बारह सौ उनतालीस और शायद एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन जो यहाँ पर लगातार तेजी होगी, इसमें ये सर्किट पे सर्किट चल के अच्छा खासा आपको पैसे भी बना दे और कुछ ही दिन में डबल भी हो जाए, तो ये भी हो सकता है। बट क्या मेरे पास है? बिल्कुल भी नहीं। क्या मैं ट्राई करूंगा? बिल्कुल भी नहीं। मुझे अभी अडानी ग्रुप पसंद नहीं है, ठीक है ना, मैंने यहाँ पर पहले भी नहीं किया और अभी भी नहीं करूंगा। बट स्टिल यहाँ पर मेरे पास अच्छे खासे शेयर है, जब पूरा यहाँ पर मार्केट भागेगा तो वो भी यहाँ पर भागते हुए नजर आएंगे। आज भी अगर हम देखें तो हमारे पोर्टफोलियो में तीन शेयर ऐसे थे जो कि यहाँ पर पाँच पाँच छः छः परसेंट भागते हुए नजर आए थे। इवन इफ मार्केट आप देखोगे आ, तो निफ्टी गिरता हुआ नजर आया, है ना, बैंक यहाँ पर गिरते हुए नजर आया, बट यहाँ पर हम बात करें शेयर भागते हुए नजर आया। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन ही है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। चीज़ों को सीखेंगे, फोकस करेंगे तो अच्छी चीज़ों को बाई करोगे, अच्छी चीज़ों को बाई करोगे, सूनर और लेटर वो चलती हुई नजर आएगी और अच्छा खासा पैसा बनाती हुई नजर आएगी। इसलिए इन नंबरों को नोट करके साथ में काम भी कर सकते हो और देख भी सकते हो। So thank you so much, God bless.